एमएलए बनते ही मीट की दुकानें बंद कराने के लिए निकल पड़े हैं BJP के Balmukund Acharya. कौन है ये आचार्य जो एमएलए बनते ही Jaipur में बंद करवा रहे हैं मीट की दुकानें? Rajasthan विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद हर तरफ BJP और पीएम नरेंद्र मोदी की चर्चा है, लेकिन पार्टी के एक विधायक Balmukund Acharya ने अपनी गतिविधियों से इस चर्चा को और भी खास बना दिया है। Jaipur की hawa mahal सीट से विधायक बने Balmukund Acharya चुनाव जीतने के बाद दूसरे दिन ही अपने इलाके में निकल पड़े और Non-Veg फूड आइटम्स की सभी दुकानें बंद करवाने लगे हैं। उनका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इसमें वो फोन पर एक अधिकारी को कानून का पाठ पढ़ा रहे हैं और चांदी की टकसाल रोड पर खुले में बिकने वाले Non-Veg फूड आइटम्स और मीट की दुकानों को तुरंत प्रभाव से हटाने की बात कह रहे हैं। Balmukund Acharya के वायरल वीडियो में क्या है, चलिए आपको बताते हैं। वायरल वीडियो सोशल मीडिया पर 4 दिसंबर को वायरल हुआ। इसमें कई लोग दिख रहे हैं जो धार्मिक नारे भी लगा रहे हैं। वहीं BJP के विधायक बाल मुकुंद फोन पर एक अधिकारी को सख्ती से निर्देश देते हुए दिख रहे हैं और वो वीडियो में कहते हैं, मैं आपसे शाम को रिपोर्ट लूंगा, आप देंगे या मुझे आना पड़ेगा आपके ऑफिस लेने, लेकिन Non-Veg बेच सकते हैं क्या खुले में रोड पर? फिर वो कहते हैं नहीं। फिर वो दोबारा पूछते हैं, रोड पर Non-Veg बेच सकते हैं क्या खुले में, हाँ या ना बोलो, लाइव हो आप। आपको बता दें कि आचार्य जी किसी अधिकारी से फोन पर बात कर रहे थे, ये सभी लाइनें वही हैं। तो आगे आचार्य कहते हैं, आप समर्थन कर रहे हो इनका, तुरंत प्रभाव से Non-Veg के जितने भी ठेले हैं रोड पर लगे, रोड पर लगाए हुए हैं, ये नहीं दिखने चाहिए, मैं शाम को रिपोर्ट लूंगा आपसे, मुझे नहीं मतलब है कौन अधिकारी है। ये सभी बातें एक अधिकारी को फोन पर Balmukund Acharya ने कही। वीडियो में बाल मुकुंद जिस अधिकारी को धमकी भरे लहजे से डांट रहे हैं, उनका नाम तो अभी साफ नहीं है और बात करें कि अधिकारी क्या जवाब दे रहा है तो ये बात भी अभी साफ नहीं है। बाल मुकुंद का कहना है कि Jaipur के इस क्षेत्र को अपरा काशी कहा जाता है, जिसका मतलब है घर से ज्यादा मंदिर। पूरी दुनिया में यहाँ पर्यटक घूमने आते हैं। आगे उन्होंने कहा, जब मैं यहाँ चुनाव प्रचार कर रहा था उस दौरान कई माताओं ने मुझे बताया कि यहाँ कई अवैध मीट की शॉप्स हैं, कई दुकानों में मांस बेचा जाता है, जिसकी वजह से यहाँ कुत्ते रहते हैं और हमें काट लेते हैं। मैं इसे रोकने के लिए वहां गया, मैंने प्रशासन से बिक्री रोकने का अनुरोध किया। उस वक्त हमारे ऊपर पत्थर से हमला किया गया, लेकिन ये सब हमारे हैं, हमारा परिवार है। इस एरिया के लोग मांस के नाम पर गौ मांस बेच रहे हैं। ये सभी बातें रिपोर्ट्स के अनुसार Balmukund Acharya ने कही हैं।
इतना ही नहीं, बाल मुकुंद के इस आरोप पर एआईएमआईएम के अध्यक्ष ओवैसी की प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने BJP विधायकों की बातों और मांग को बिल्कुल गलत बताया और कहा कि किसी को भी Non-Veg स्टॉल लगाने से रोकने का अधिकार नहीं है। हिंदू मुस्लिम को लेकर जब सवाल किया गया तो आचार्य कहते हैं, उन्होंने इस मुद्दे को लेकर हिंदू मुस्लिम की बात करने वालों पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि अवैध मीट शॉप्स के लाइसेंस मांगना गलत नहीं है। उनका कहना है कि इसमें हिंदू मुस्लिम की कोई बात नहीं है। तो जाते जाते आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि मीट शॉप्स को लेकर आपकी क्या राय है, क्या Jaipur में ये मीट शॉप्स बंद हो जानी चाहिए या नहीं? अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए NewsBook के साथ।